हेलो बच्चों, आज हम Nucleus के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आपको पता है कि सभी सेल के में बहुत सी ऑर्गेनेल होती हैं जो कि सेल के फंक्शन को अलग अलग तरीके से परफॉर्म करवाती हैं, जिसमें Nucleus सबसे महत्वपूर्ण स्ट्रक्चर है। विदाउट Nucleus सेल की फॉर्मेशन हो ही नहीं सकती। Nucleus जो है, Nucleus को अगर आप ध्यान से देखें तो उसके चार मेन कंपोनेंट होते हैं, जैसे कि यहाँ चित्र में दिखाया गया है न्यूक्लियर एनवलप, ठीक है, जो कि बाहर की स्ट्रक्चर है, जो कि डबल मेम्ब्रेन होती है। न्यूक्लियर एनवलप को न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। इसके अलावा Nucleus के बीच, Nucleus के अंदर भी कुछ कंटेंट होते हैं, जैसे कि न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियर सैप और न्यूक्लियर क्रोमेटिन। न्यूक्लियोलस Nucleus के अंदर एक ऐसी स्ट्रक्चर है जो कि राइबोसोम बनाने में हेल्प कराती है। राइबोसोम जो कि सेल के अंदर प्रोटीन बनाने का काम करता है। इसके अलावा न्यूक्लियर सैप जो कि Nucleus के अंदर जो फ्लूइड होता है उसको न्यूक्लियर सैप बोलते हैं, और Nucleus के अंदर जो क्रोमेटिन नेटवर्क होता है उसको क्रोमेटिन, Nucleus के अंदर जो क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर होती है आपस में मिली हुई उसको क्रोमेटिन नेटवर्क बोलते हैं। Nucleus के बाहर जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है जिसको न्यूक्लियर एनवेलप बोलते हैं, उसके दो मेम्ब्रेन होती हैं, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होती है। बाहर की मेम्ब्रेन को आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं, अंदर की मेम्ब्रेन को इनर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। इसके अंदर जो स्पेस होता है आउटर और इनर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर, उसको पेरी न्यूक्लियर स्पेस बोलते हैं। इसके अलावा Nucleus के अंदर न्यूक्लियर पोर भी होते हैं, जैसे कि यहाँ चित्र में दिखाया हुआ है। न्यूक्लियर पोर साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म या न्यूक्लियर सैप के बीच में ट्रांसपोर्ट आपस में यूजफुल सब्सटेंस को इंटर एक्सचेंज करते हैं। इसके अलावा Nucleus के अंदर ध्यान से देखें तो Nucleus एक, Nucleus के अंदर जो क्रोम एनवलप होता है वो एक outer thin elastic semi permeable structure होती है, जिसमें न्यूक्लियस साइटो, जो कि न्यूक्लियस साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म के बीच में इंटरेक्शन का काम करता है। इसके अलावा Nucleus के अंदर जो जो भी मटेरियल होता है वो सेल के लिए जो आवश्यक सब्सटेंस को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प कराता है। इसके अलावा Nucleus के अंदर जो क्रोमेटिन नेटवर्क होता है, अगर वो कंडेंस्ड फॉर्म में हो तो ऐसे एरिया को हेट्रोक्रोमेटिन एरिया बोलते हैं। जहाँ न्यूक्लियर क्रोमेटिन कंडेंस्ड फॉर्म में होता है वहाँ पर क्रोमोसोम ठीक से वर्क नहीं कर पाते, और जहाँ पर क्रोमे, क्रोमो, क्रोमेटिन नेटवर्क लूज form में होता है उसको you chromatin area बोलते हैं। वहाँ पर क्रोमोसोम इजीली वर्क कर सकते हैं।
इसके अलावा Nucleus के अंदर Nucleus के अंदर जो मटेरियल होता है वो सेल के जो अदर ऑर्गेनेल हैं उनको भी उनको उनको भी न्यूट्रिटिव सब्सटेंस प्रोवाइड कराने में हेल्प कराता है, उनको भी उनकी स्ट्रक्चर को भी मेंटेन रखता है। आज के टॉपिक के लिए इतना ही, धन्यवाद।